हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्यारे YouTube channel Tiwari maths and Tiwari campus में। जैसे कि आज का थंबनेल हम लोग का लगा हुआ है कथन और निष्कर्ष। और कथन और निष्कर्ष से अगर बात करें तो क्वेश्चन कितना आता है, आप लोग भले भांति परिचित हैं, इसलिए इस लेसन को और इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें। बेहतरीन अंदाज के साथ पढ़ाने वाले हैं और बताने वाले हैं। अगर इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो एफर्मेटिव से दो तीन क्वेश्चन आपका बनता है, हमेशा के लिए फिक्स हो जाएगा, कभी जिंदगी में नहीं भूल पाइएगा। कितना भी भूलने का कोशिश कर पाई कर लीजिएगा, लेकिन नहीं भूल पाइएगा। जैसे कि हम लोग देखते हैं दोस्त, बहुत ही जबरदस्त एक कंसेप्ट आपको देना दे देना चाहते हैं। जैसे आप बोलिएगा सर स्टेटमेंट कितना होता है, तो सुन लीजिए। सबसे पहले क्वेश्चन का फॉर्मेट जो है बाबू तीन पार्ट में बटा हुआ रहता है। क्वेश्चन का फॉर्मेट जो है बाबू कितना पार्ट में बटा होता है, तो थ्री पार्ट में बटा हुआ होता है। पहला नंबर स्टेटमेंट दिया होता है। पहला नंबर क्या दिया होता है बाबू, तो स्टेटमेंट दिया हुआ होता है। फर्स्ट नंबर आपको स्टेटमेंट, उसके जस्ट नीचे जब बाबू देखिएगा फर्स्ट नंबर पार्ट आपको मैंने दे दिया स्टेटमेंट होता है। सेकंड नंबर पार्ट होता है बाबू स्टेटमेंट का हिंदी अगर कोई बात करेगा, सर स्टेटमेंट तो बोल दिए, इसका हिंदी क्या होता है, तो इसका हिंदी होता है बाबू कथन। क्या होता है बाबू, कथन, कथन। जस्ट उसके नीचे, जस्ट स्टेटमेंट के नीचे बाबू, जस्ट स्टेटमेंट के नीचे कंक्लूजन दिया रहता है। क्या बाबू, तो कंक्लूजन दिया रहता है। इसी को तो बाबू हम लोग बोलते हैं निष्कर्ष। क्या बोलते हैं बाबू, तो प्यार से बोलिए ना एक बार सभी लोग कमेंट के माध्यम से। इसी को बोलते हैं कंक्लूजन को ही बोलते हैं बाबू प्यार से हम लोग निष्कर्ष बोलते हैं। क्या बोलते हैं बाबू, तो निष्कर्ष बोलते हैं। और जस्ट उसके नीचे answer option, third number part जो होता है ना बाबू, उसको बोलते हैं आंसर। ए मतलब आंसर, ओ मतलब ऑप्शन। आंसर ऑप्शन या तो चार दिया रहेगा, नहीं तो बाबू पांच दिया रहता है। कोई कोई जब एसएससी का एग्जाम दीजिएगा तो चार स्टेटमेंट, चार आंसर ऑप्शन का संख्या होता है। बाकी बैंक और बीपीएससी 2019 के बाद जितना भी बीपीएससी एग्जाम लेता है उसमें आंसर ऑप्शन की संख्या चार नहीं बढ़ के अब बल्कि बढ़ाकर कर दिया है पांच। और बाकी बैंक का भी एग्जाम में जब देखिएगा तो पांच ही होता है। तो इसी को ना बोलता है बाबू कथन और निष्कर्ष। कथन और निष्कर्ष का मतलब हुआ statement and conclusion. Statement and conclusion जो syllogism का टॉपिक है उससे क्वेश्चन खूब आता है बाबू, खूब आता है। जैसे अगर बात करें स्टेटमेंट टोटल चार तरह के होता है बाबू। स्टेटमेंट कितना होता है बाबू, तो चार प्रकार का होता है। दो को जिसमें पॉजिटिव होता है, दो को जिसमें निगेटिव होता है। लेकिन आज शॉर्टकट में हम समझा देना चाहते हैं। जैसे अगर कहीं पे ऑल मिल गया आपको, उसी का हिंदी होता है सभी।
और अगर डिजिट में बात करेंगे तो हंड्रेड परसेंट। इसको एफर्मेटिव बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं बाबू? तो पॉजिटिव मतलब कि एफर्मेटिव। एफर्मेटिव का संख्या कितना होता है बाबू? तो आप कहिएगा सर दो गो होता है एफर्मेटिव। और निगेटिव का संख्या कितना बाबू? तो आप कहिएगा सर निगेटिव भी दो, टोटल कितना? चार, जिसमें पॉजिटिव दो और निगेटिव दो, मतलब दो और दो अगर दोनों को जोड़े दो प्लस दो इजकल टू चार, मतलब जितना पॉजिटिव का संख्या उतना निगेटिव का संख्या, यानी दो गो पॉजिटिव होता है दो गो निगेटिव होता है, यानी एक ऑल हो गया और दूसरा पॉजिटिव का नाम होता है बाबू, जिसको बोलते हैं सम। हिंदी में क्या बोलते हैं? कुछ। कुछ नहीं दे करके अधिकांश भी देता है। क्लियर है बाबू? तो पॉजिटिव के कौन कौन? तो एक होता है ऑल, जिसको हिंदी में सभी बोलते हैं, एक होता है हंड्रेड परसेंट, और दूसरा पॉजिटिव सम, और सम का मतलब होता है कुछ, और कुछ का मतलब होता है अधिकांश। जैसे हम चलते एक क्वेश्चन की तरफ देखते हैं, जैसे एक नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है बाबू? तो देखिए ना, सबसे पहले स्टेटमेंट दिया हुआ है, यानी कथन का मतलब स्टेटमेंट हुआ, और स्टेटमेंट पीला में देखिए नजर आ रहा होगा बाबू, एक नंबर स्टेटमेंट और दो नंबर स्टेटमेंट। हम पूछेंगे बाबू एक नंबर क्वेश्चन में स्टेटमेंट कितना दिया हुआ है, तो आप कहिएगा सर स्टेटमेंट हम देख लिए दो गो है। हम बोलेंगे क्या क्या, तो यहाँ पे भी लिखा है कुछ, यहाँ पे भी लिखा है कुछ। इसका मतलब कि दो गो स्टेटमेंट दिया और दोनों एफर्मेटिव ही स्टेटमेंट दे रखा है। अगर इसमें कहीं निगेटिव लिखा रहता तब निगेटिव स्टेटमेंट होता। जैसे कुछ के साथ अगर नहीं आ जाता, कोई के साथ अगर नहीं आ जाता, इसका मतलब निगेटिव स्टेटमेंट। लेकिन कुछ बानर भालू है और कुछ भालू बच्चा है, यानी दोनों एफर्मेटिव स्टेटमेंट दिया है। और इसका फिगर जब बनाइएगा दोस्त, से देखिएगा, हम लोग जब भी यात्रा करते हैं बाबू तो लेफ्ट टू राइट के तरफ बढ़ते हैं। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल और दे देना चाहते हैं, जैसे स्टेटमेंट में लिखा रहेगा all A is B, all A is B, इसका मतलब हुआ सर सुनिएगा, ऑल ए इज बी का मतलब हुआ जब हम लेफ्ट टू राइट चलना स्टार्ट करेंगे बाबू, कहां से कहां चलना स्टार्ट करेंगे? जब लेफ्ट से राइट चलना स्टार्ट करेंगे तो जो पहला व्यक्ति मिलता है उसको बोलते हैं हम लोग वक्ता। क्या बोलते हैं बाबू? वक्ता। और वक्ता का मतलब होता है बोलने वाला। वक्ता मतलब क्या होता है बाबू? बोलने वाला। और दूसरा जो दो नंबर व्यक्ति मिलेगा उसको बोलते हैं हम लोग श्रोता। और श्रोता का मतलब क्या होता है बाबू? तो सुनने वाला। क्लियर है? जो पहला नंबर व्यक्ति मिलेगा उसको बोलेंगे वक्ता, जो दूसरा नंबर व्यक्ति मिलेगा उसको बोलेंगे श्रोता। वक्ता मतलब बोलने वाला, श्रोता मतलब सुनने वाला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम रुख करते हैं।
एक नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है कुछ वानर भालू है, यानी कुछ वानर, वानर क्या है? भालू है। यानी हम बोलेंगे बाबू आप प्यार से एक बात बताइए ना कि वक्ता कौन है, तो देखिए जब लेफ्ट से राइट की तरफ बढ़े तो पहले वानर से मुलाकात हुआ, दो नंबर भालू से मुलाकात हुआ, यानी वक्ता कौन तो वानर, श्रोता कौन तो भालू, यानी वानर अपना कुछ हिस्सा, वानर अपना कुछ हिस्सा किसको देना चाहता है तो बाबू तो भालू को देना चाहता है। यानी वानर का ये मान लीजिए घर है, ये किसका घर है बाबू? वानर का। अब वानर अपना कुछ हिस्सा किसको देना चाहता है तो भालू को, तो मान लीजिए यहाँ से इतना लेकर दे दिया भालू को, तो इसका फिगर यही ना हुआ। आगे देखिए ना बाबू, आगे बोला कि कुछ भालू, कुछ भालू बच्चा है, यानी जब लेफ्ट से राइट के तरफ चलना स्टार्ट किए तो पहले मुलाकात किससे हुआ, तो आप कहिएगा सर पहले तो भालू से मुलाकात होगा, क्योंकि जब लेफ्ट से राइट धीरे धीरे बढ़ना स्टार्ट करेंगे तो पहले भालू ही ना मिलेगा, अब बाद में बच्चा मिलेगा। यानी पहला व्यक्ति कौन तो भालू, दूसरा व्यक्ति कौन तो बच्चा। यानी बोलने वाला जो पहला व्यक्ति होता है ना बाबू उसको वक्ता बोलते हैं। और वक्ता मतलब होता है बाबू बोलने वाला, क्या होता है? बोलने वाला। तो हम बोलेंगे बाबू वक्ता कौन है तो भालू, बोलने वाला कौन है? भालू। किसको देना चाहता है? बच्चा को। भालू अपना कुछ हिस्सा किसको देना चाहता है? बच्चा को। यानी भालू भी अपना कुछ हिस्सा किसको देना चाहता है तो बच्चा को। अगर हम पूछेंगे कि यहां से मैक्सिमम कंक्लूजन बताइए तो आप कहिएगा सर एक कटा हुआ भाग से दो, तो यहां से भी दो और यहां से भी दो, टोटल कितना हुआ तो चार हुआ। हम बोलेंगे क्या क्या, तो आप तुरंत बोलिएगा सर वानर अपना कुछ हिस्सा भालू को दिया है, कुछ वानर भालू है, कुछ भालू बच्चा है, कुछ भालू बच्चा है और कुछ बच्चा भालू है। यानी कहने का मतलब अगर वानर, ये किसका घर है हिस्सा? बानर का हिस्सा है। ये किसका हिस्सा है बाबू? तो बच्चा का हिस्सा। अगर कोई बोलेगा कि बानर और बच्चा में रिलेशन की नो रिलेशन, तो आप भले भांति जान लीजिए जब दो व्यक्ति अगर कहीं ना कहीं टच करेगा, यानी टच मतलब सटा हुआ होगा तब रिलेशन, और जब सटा हुआ होगा तो रिलेशन, रिलेशन का मतलब कुछ कुछ होगा, लेफ्ट बोलेगा राइट को कुछ, राइट बोलेगा लेफ्ट को कुछ। अगर सटा हुआ नहीं होगा यानी बानर अलग है बच्चा अलग है, इसका मतलब हुआ नो रिलेशन। और नो रिलेशन का मतलब अगर पॉजिटिव बात बोले तब भी गलत, निगेटिव बात बोले तब भी गलत। जैसे कंक्लूजन को का, का जांच करते हैं, देखिए एक नंबर निष्कर्ष में बाबू प्यार से देखिए, एक नंबर निष्कर्ष में लिखा हुआ है कुछ बच्चे भालू नहीं है। मिल गया मिल गया मिल गया। अगर पूछेंगे ये किसका फिगर है, तो आप कहिएगा सर सम का, और सम मतलब पॉजिटिव की निगेटिव, तो आप कहिएगा सर दोनों स्टेटमेंट पॉजिटिव था, यानी पॉजिटिव अगर स्टेटमेंट होगा तो अगर कंक्लूजन में निगेटिव मिलेगा तो न लेफ्ट देखना है न राइट देखना है, सीधे क्रॉस कर देना है, यानी पॉजिटिव में निगेटिव नहीं होगा। तो पहला नंबर गलत। दूसरा नंबर, सम के फिगर में देखिए ये फिगर किसका है बाबू, तो सम का, और सम के फिगर में अगर निगेटिव निष्कर्ष कभी भी देख लेना है देख लीजिएगा, या ऑल का निष्कर्ष लगा हुआ मिल जाए तो उसे न लेफ्ट देखना है न राइट देखना है, काट देना है। यानी दो नंबर क्यों काटे, क्योंकि सम का फिगर है और सम के फिगर में ऑल का निष्कर्ष, ऑल मतलब सभी का निष्कर्ष नहीं होता है, तो दूसरा नंबर गलत। तीसरा नंबर, कुछ बच्चे भालू है, तो बच्चा, कुछ बच्चा भालू है, तो देखिएगा कुछ भालू बच्चा भी है और कुछ बच्चा भालू भी है, एक तीसरा नंबर हो गया सही। चौथा नंबर, कुछ वानर बच्चे हैं, कुछ वानर, बानर और बच्चा में कहीं टच नजर नहीं आ रहा है, बानर का घर अलग है, बच्चा का घर अलग है, अगर सटा हुआ रहता तब होता, यानी हटा हुआ मतलब नो रिलेशन, और नो रिलेशन जब भी आ जाए तो उसे क्रॉस करके आगे निकलिएगा। यानी आप बताइए बाबू कौन सही निकला है, तो केवल तीन नंबर अनुसरण करता है, यानी सिर्फ तीन नंबर ना सही निकला है, तो जिस ऑप्शन में सिर्फ तीन निकलेगा, तीन निकलता है दिया हुआ रहेगा, उसी में टिक मार लेंगे। तो देखिए किसी ऑप्शन में एक नंबर ऑप्शन लिखा है सिर्फ एक और तीन निकलता है, गलत, सिर्फ एक और दो निकलता है, गलत, सिर्फ हमको तीन ना निकला है, सिर्फ कौन निकला है, तीन ना सही है। तो बताइए कहीं सिर्फ तीन निकलता है लिखा हुआ है, तो अगर क्वेश्चन आंसर में नहीं लिखा रहेगा इसका नॉन ऑफ this, answer क्या मार देंगे बाबू, तो आंसर हो जाएगा आपका नॉन ऑफ this, यानी ऑप्शन नंबर पांच हो जाएगा। नॉन ऑफ दिस बोलता है कि मेरा आंसर आ जाए लेकिन आंसर ऑप्शन में नहीं लिखा गया हो, इसका नॉन ऑफ दिस. तो आंसर मेरा सिर्फ तीन निकलता है आ गया, लेकिन ऑप्शन में ढूंढे कहीं नहीं मिला, इसका नॉन ऑफ दिस. अगर समझ में आया तो नेक्स्ट क्वेश्चन जबरदस्त जल्दी से आइदर वाला क्वेश्चन है, इसको बनाइए ना जल्दी से बाबू। देखिए इस यहाँ पे लिखा हुआ है सभी, और यहाँ पे भी लिखा हुआ है सभी, यानी सभी पुस्तक उपन्यास है, यानी पहला व्यक्ति कौन मिला पुस्तक, दूसरा व्यक्ति उपन्यास, यानी पुस्तक अपना सभी हिस्सा उपन्यास को देना चाहता है, यानी पुस्तक अपना सभी हिस्सा, पुस्तक अपना सभी हिस्सा किसको देना चाहता है, तो उपन्यास को देना चाहता है।
तो इसका फिगर ही ना होगा। और उपन्यास भी अपना सभी हिस्सा कविता को देना चाहता है, तो उपन्यास अपना सभी हिस्सा कविता को देना चाहता है। किसको देना चाहता है बाबू? कविता को देना चाहता है। हम पूछेंगे, सुन लीजिए ध्यान से, अगर स्टेटमेंट है ऑल का, ऑल का मतलब पॉजिटिव, ऑल का मतलब पॉजिटिव, अगर कहीं बाय the way निष्कर्ष में निगेटिव निष्कर्ष मिल जाए, निगेटिव कंक्लूजन मिल जाए, तो उसे लेफ्ट राइट देखना नहीं है, सीधे क्रॉस करके निकल जाना है। नहीं तो अगर देखिएगा तो आप जितना देर देखिएगा उतना देर आप अपना टाइम बर्बाद कर रहे होंगे। यानी देखिए, दो नंबर निगेटिव है, दूसरा नंबर गलत, पहला नंबर सभी पुस्तक कविताएँ हैं, तो सुनिएगा, अगर ऊपर से नीचे ऑल, देखिए ऊपर से नीचे के तरफ ऑल अगर मिले और सम मिले तो दोनों क्या होता है बाबू? तो सही होता है। दोनों क्या होता है? तो सही होता है। तो सभी पुस्तक कविता है, पुस्तक अपना सभी हिस्सा, सभी पुस्तक कविता है, ऊपर से नीचे ऑल और सम दोनों सही होता है, यानी पहला सही। तीसरा नंबर सभी उपन्यास पुस्तक है, सभी उपन्यास, देखिए उपन्यास अगर पुस्तक हो, नीचे से ऊपर सिर्फ सम होता है, ऑल नहीं, नीचे से ऊपर सिर्फ सम होता है, लेकिन यहाँ पे ऑल लिखा हुआ है कि सभी उपन्यास पुस्तक है, अगर रहता कुछ उपन्यास पुस्तक है तब सही होता है, तो तीसरा नंबर गलत हो गया। चौथा नंबर लिखा है कुछ पुस्तक कविताएँ हैं, ऑल के फिगर में सम का निष्कर्ष कहीं भी मिल जाए तो ऊपर वाला नीचे से भी सम बोलता है, नीचे वाला ऊपर से भी सम मिलता है, यानी दोनों तरफ सम सही होता है। तो देखिए बताइए कौन कौन सही निकला है, तो आप कहिएगा सर पहला नंबर भी सही और चौथा नंबर भी सही, तो पहला और चौथा किस ऑप्शन में बाबू दिया हुआ है? तो आप कहिएगा कि सर हम पकड़ लिए। क्या पकड़े बाबू? तो पहला और चौथा, पहला और चौथा ऑप्शन नंबर देखिए ना, चार नंबर ऑप्शन में लिखा हुआ है, केवल एक और चार निकलता है। ऑप्शन नंबर चार इज द राइट आंसर आपका हो जाएगा। बिल्कुल समझ में आया होगा क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी से बनाइए, तो जबरदस्त क्वेश्चन है, इसको सिखाना चाह रहे हैं, जल्दीबाजी में बनाइए, जबरदस्त क्वेश्चन है। इसमें सुनिएगा, ई आइदर का क्वेश्चन है और आइदर का क्वेश्चन में हमेशा सभी लोग फंसते हैं, लेकिन आज के बाद आइदर का कंसेप्ट इतना जबरदस्त कर देते हैं कि कभी जीवन में आइदर हमेशा के लिए भूल जाइएगा। आइदर से जब भी क्वेश्चन आएगा तो सही करके आइएगा, और एग्जाम में आपको एक क्वेश्चन आइदर से देता ही देता है। अगर आइदर से क्वेश्चन नहीं देगा तो उसका काम चलने वाला नहीं है। एकमात्र आइदर ही से देगा कि जहां पे बच्चा, मैक्सिमम बच्चा 99% बच्चा आइदर में ही फंसते हैं, इसलिए जबरदस्त क्वेश्चन है, जल्दी से बनाइए। कुछ पेड़ मछली है, तो कुछ पेड़ मछली है, इसका फिगर यही ना होगा। आगे बोला कि कुछ मछली बलून है, कुछ मछली बलून है, बलून है, सुनिएगा दोस्त, पहला नंबर निष्कर्ष में देखिए क्या लिखा हुआ है, सभी मछली पेड़ है या बलून है। सुनिएगा, गौर से सुन लीजिएगा। अगर कभी भी निष्कर्ष में, syllogism के क्वेश्चन में, कथन निष्कर्ष के क्वेश्चन में कभी भी निष्कर्ष में या मिल जाए, क्या मिल जाए बाबू, या मिल जाए, तो लेफ्ट राइट देखना पाप है, सीधे क्रॉस करके गलत करके निकल जाना है। तो कभी भी निष्कर्ष में या मिल जाए तो हमेशा गलत होता है। कुछ पेड़ बलून है, तो कुछ पेड़ बलून है, आप कहिएगा कि सर पेड़ का घर यहाँ है, बलून का घर यहाँ है, क्या पेड़ और बलून का घर में कहीं सटा हुआ नजर आ रहा है? तो आप कहिएगा सर सटा हुआ नहीं है, ये तो हटा हुआ है, अलग अलग है। अलग अलग मतलब नो रिलेशन, और नो रिलेशन हमेशा क्या होता है बाबू, तो गलत होता है। चलिए, सभी बलून मछली है, सम में ऑल का निष्कर्ष नहीं होता। अगर स्टेटमेंट सम का हो और निष्कर्ष में ऑल दे दिया हो तो उसे काट कर तुरंत निकल लेंगे। चौथा नंबर सीधे सीधे दिया है निगेटिव, एफर्मेटिव में सम में निगेटिव नहीं होता है, तो चौथा भी गलत। और सुनिएगा, आइदर के लिए दो चीज होता है, एक निगेटिव निष्कर्ष और एक पॉजिटिव निष्कर्ष। जब भी मेरे निष्कर्ष में निगेटिव निष्कर्ष गलत हो जाए, निगेटिव का मतलब नहीं का आ जाना, नहीं का लगना निगेटिव। जैसे देखिए ना, इसको अच्छे से पढ़िए ना, कोई पेड़ बलून नहीं है, नहीं है मतलब कि निगेटिव, नहीं का लगना निगेटिव, नहीं का लगना बाबू क्या होता है, निगेटिव। आ एक निगेटिव, जब भी निगेटिव कंक्लूजन गलत हो जाए, जब भी निगेटिव कंक्लूजन गलत हो जाए तो हमेशा माइंड में सेट कर लेना है कि आइदर का जांच करना है। वो बने तो वाह वाह, नहीं बने तो भी वाह वाह, अगर बने तो वाह वाह, नहीं बने तो वाह वाह। कैसे पता चलेंगे कि आइदर बनना है? तो सुनिएगा, एक निगेटिव निष्कर्ष गलत होना चाहिए, एक पॉजिटिव भी निष्कर्ष गलत होना चाहिए, और दोनों का सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट सेम होना चाहिए। अब आप कहिएगा सर सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट को हमको नहीं पहचानने आता है, तो जो शुरू जो दोनों निगेटिव में वही दोनों पॉजिटिव में अगर मिल गया और दोनों गलत, तो समझिए आइदर का केस। जैसे हम बताते हैं अभी, चौथा नंबर नहीं लगा है इसका निगेटिव, इसमें कौन कौन आदमी है? तो आप कहिएगा सर इसमें चौथा नंबर में पेड़ और बलून है। तो देखिए ना, दूसरा नंबर में पेड़ और बलून लिखा हुआ है ना, आई देखिए कुछ पेड़ बलून है, इसमें कहीं नहीं का जिक्र नहीं दिया हुआ है, इसका पॉजिटिव। ध्यान से, चौथा नंबर निगेटिव, दूसरा नंबर पॉजिटिव, और दोनों गलत, दूसरा भी गलत, चौथा भी गलत, यानी हमेशा आइदर का केस कहलाता है। किसका केस कहलाता है बाबू? तो आइदर का केस हुआ।
आइदर का मतलब एक पॉजिटिव निष्कर्ष के साथ साथ एक निगेटिव निष्कर्ष, और दोनों निष्कर्ष हमेशा गलत होना चाहिए, साथ ही साथ सब्जेक्ट एवं ऑब्जेक्ट सेम होना चाहिए। मतलब जो दोनों निगेटिव में वही दोनों पॉजिटिव में। जैसे जब स्टार्टिंग में लेफ्ट से राइट जब बढ़िएगा तो जो पहला व्यक्ति मिलता है उसको सब्जेक्ट बोलते हैं, लास्ट वाला व्यक्ति को ऑब्जेक्ट बोलते हैं। तो कुछ पेड़ बलून है, सब्जेक्ट पेड़, ऑब्जेक्ट बलून, यहाँ भी सब्जेक्ट पेड़, ऑब्जेक्ट बलून। तो पेड़ और बलून, जो पेड़ बलून इसमें है वही पेड़ बलून इसमें है, मतलब एक निगेटिव में जो पेड़ बलून वही पॉजिटिव में पेड़ बलून, और पॉजिटिव भी गलत दो नंबर, निगेटिव भी चौथा नंबर गलत, यानी हमेशा किसका केस बाबू, आइदर का केस हुआ। आइदर को हम लोग या या अथवा, या नहीं तो अथवा, नहीं तो इंग्लिश में ओ आर के द्वारा डिनोट किया जाता है। किसके किसके द्वारा? आइदर को हमेशा या ऑब्लिक अथवा ऑब्लिक ओ आर के द्वारा डिनोट किया जाता है। जैसे दो दो के बीच में या मिल लगा रहे तो समझ जाइएगा आइदर बना है। जैसे हम देखते हैं किसमें किसमें बाबू आइदर बना है, तो आप कहिएगा सर दूसरा और चौथा में। तो दूसरा और चौथा में देखिए ना कहीं लगा हुआ है दो, यानी ऑप्शन हो जाएगा दो या चार, या इसी को लिख सकते हैं दो अथवा चार। तो किस ऑप्शन में लिखा हुआ है देखिए, ऑप्शन नंबर दो में केवल दो या चार निकलता है। ऑप्शन नंबर दो इज द राइट आंसर. देखिए दो और चार के बीच में क्या लगा है, या, या का मतलब आइदर का केस, यानी आइदर का केस में बहुत आप लोग गलत कर रहे होंगे, लेकिन आज के बाद गलत नहीं होगा। एक और आइदर का केस बता देते हैं जबरदस्त। चलिए, कुछ टेबल चूहा है, कुछ टेबल चूहा है, आगे लिखा हुआ है कुछ चूहा गेंद है, तो कुछ चूहा क्या है बाबू, तो गेंद है। अब सुनिएगा, देखिए पहला गलत, चौथा गलत। आप कहिएगा सर क्यों जल्दी, इतना जल्दी क्या मार दिए गलत गलत, थोड़ा हमको भी बता दीजिए। तो सुन लीजिए, अगर सम का स्टेटमेंट हो, सम का फिगर हो, सम के फिगर में अगर कभी भी ऑल का निष्कर्ष मिल जाए, कभी भी निगेटिव निष्कर्ष मिल जाए, तो देखना भी पाप है, तुरंत गलत करके निकल जाना है, क्योंकि सम में ऑल का निष्कर्ष कभी नहीं होता है। सम में किसी भी प्रकार का निगेटिव निष्कर्ष हमेशा गलत होता है, मतलब सम में ऑल का निष्कर्ष कभी भी नहीं होता है, कभी भी गलत होता है, और सम में कभी भी निगेटिव निष्कर्ष मिल जाए तो वो हमेशा गलत होता है। तो पहला ऑल का निष्कर्ष गलत, तीसरा चौथा निगेटिव नहीं लगा है इसका इसलिए गलत, और दूसरा तीसरा को जांच करना पड़ेगा। कुछ टेबल गेंद है, कुछ टेबल गेंद है तो आप कहिएगा कि सर समझ में आ गया, ये भी गलत होगा। टेबल यहाँ है, गेंद यहाँ है, मतलब टेबल और गेंद कहीं सटा हुआ नजर आ रहा है तो आप कहिएगा सर सटा हुआ नहीं है, दोनों दूर दूर तक हटा हुआ है। हटा हुआ का मतलब नो रिलेशन, और नो रिलेशन हमेशा क्या होता है बाबू, तो गलत होता है, यानी दूसरा भी गलत। कुछ टेबल गेंद है, ये भी गलत। तीसरा नंबर, कुछ गेंद चूहा है, तो देखिए गेंद और चूहा सटा हुआ है ना, गेंद और चूहा का घर सटा हुआ है ना, सटा हुआ का मतलब रिलेशन, और रिलेशन होगा तो दोनों बगल से कुछ कुछ होता है। देखिएगा ना, जब रिलेशनशिप में आते हैं तो कुछ कुछ थोड़ा बहुत होबे करता है, तो कुछ चूहा गेंद भी होगा, कुछ गेंद चूहा भी होगा, यानी अब तीसरा नंबर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अब सुनिए, आप कहिएगा सर माइंड में तो चल रहा है निगेटिव, चौथा नंबर निगेटिव निष्कर्ष है, गलत हुआ है, तो आप बोले हैं जब भी निगेटिव निष्कर्ष गलत हो जाए तो आइदर का केस जांच करेंगे। तो आइदर का केस के लिए सुनिएगा, एक निगेटिव के साथ एक पॉजिटिव का होना आवश्यक है और दोनों गलत होना चाहिए, दोनों में सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट सेम होना चाहिए। तो देखिए इसमें सब्जेक्ट क्या है, टेबल, ऑब्जेक्ट क्या है, गेंद। तो बताइए टेबल और गेंद किसी में है, तो देखिए दो नंबर में टेबल इसमें और गेंद इसमें भी है। तो देखिए दूसरा नंबर पॉजिटिव हुआ, दूसरा नंबर पॉजिटिव, चौथा नंबर निगेटिव, इसमें भी टेबल गेंद, इसमें भी टेबल गेंद, यानी हमेशा आइदर बनेगा। किसमें किसमें आइदर बना, E I T H E R, either का केस हो गया। और किसमें किसमें आइदर का केस हुआ, दूसरा और चौथा में, दूसरा और चौथा में, यानी दो और चार के बीच क्या लगा होगा, या नहीं तो अथवा भी लग सकता है। आ कौन सही निकला है, तो तीन नंबर सही निकला है, तो ऐसे भी लिख सकते हैं तथा तीन अनुसरण करता है। सुनिएगा, अगर जिस ऑप्शन में लिखा होगा दो या चार तथा तीन अनुसरण करता है, नहीं तो इसको सिंपल लैंग्वेज में ऐसे भी लिख सकता है, तीन तथा, इसको पहले भी कर सकते हैं, तीन तथा दो या चार अनुसरण करता है, तीन तथा दो या चार अनुसरण करता है। तो देखिए ऑप्शन नंबर दो या चार, तो दो या चार तथा तीन, ऑप्शन नंबर तीन में लिखा हुआ है। गौर से बाबू देखिए ना, ऑप्शन।